आप देखो लले तब कुछ ले बत करा हुए देखो भी दोबारा पूछा है ये किसी नहीं दियान से देखो किसी दो अंकि ये संख्या के अंकों को पलिट दिया जाते है तब से बेसिक बात आपको समझनी है कि संख्या अगर आप दो अंकि ये लिखेंगे तो उसे हमेशा ऐसे लिखेंगे 10x plus y क्यों लिखेंगे ये भी आपको बता है कि ये वाला जो अंक है जैसे ये 75 भी लिखा हुए इसमें 7 की value 7 नहीं है 7 की value 70 है 70 प्लस 5 पिज़ता तो इसलिए हम इसे ऐसे लिखते है अगर इसके अंकों को पलट दिया जाएगा तो जो नई संख्या बनेगी वो बनेगी 10 y प्लस x तो कह रहा है कि जब किसी दो अंकी ये संख्या के अंकों को पलट दिया जाता है तो ये मूल संख्या से 75% हो जाती मूल संख्या से 75% अधिक हो जाती अगर कोई नमबर 20% या 25% बढ़ जाता है तो हम उसे कहते हैं कि 100 प्लस उतना परसेंट होगे अगर ये 75 परसेंट ये वाला नमबर जो है नया नमबर 10Y प्लस X इस वाले से 75 परसेंट जादा है मतलब ये इसके 175 परसेंट के बराबर है इसका 175 परसेंट ये वाला नमबर है बस इसे solve करके X और Y की value निकाल लो कुछ करना नहीं 25 से काट दो 7, 25 से काट लो जाए 4 की गुणा इधर कर दो बटे में और 7 की अंदर कर लो इससे X और Y का ratio आजाएगा कितना आएगा? X की value एक आएगी, Y की value दो आएगी X और Y की value कितनी आएगी, एक और दो आएगी तो वो पूछ रहा है, ये जो एकाई का अंक है, ये दाई के अंक से कितना जादा है तो एक जादा है, किस से पूछा है? इस से तो बटे में भी इसे रखेंगे इंटू अन समझ रहे हैं? तो आपको बता लगेगा, ये 100% बढ़ गया है बताओ, शिवानी, आया समझ में? मैसेज करके बता दो, आया समझ में नहीं आया, तो फिर मैं आपको अनम्यूट करके बूछता हूँ कि कहां पे क्या समझने में दिखता दे खीक है, किसी और को कोई दिक्कत है, तो बताओ भी, कोई दिक्कत नहीं है, तो देखो ध्यान से लेको याँ पर हम लोग नेक्स्ट क्वेस्टन लेते हैं, उसके बाद एक कॉंसेप्ट लेंगे, कॉंसेप्ट पर बात करेंगे, बढ़ा जरूरी इंपोर्टेंट कॉंसेप्ट पर ध्यान से देखो, पहले इससे देखो, अनल वर्दी में अच्छे लग रहे हो भी लेकिन वीडियो आफ़कर दो घर पे माइक लगा के बैठे हो कि ड्यूटी पर हो घर पे मास्क लगा के बैठे हो देखो, डायरेक्ट वैल्यू नहीं निकाली है वही अंकित वैल्यू नहीं निकाली है, रेश्यो निकाला है एक और दो ठीक है न, वैल्यू नहीं निकाली है, रेश्यो निकाला है X और Y का वो कुछ भी हो सकता है कोई और value भी हो सकती एक और दो के अलावा value कुछ भी हो सकती है लेकिन ratio यह होगा और यह question मने cat के paper से लिया था बढ़िया question है अच्छा द्यान से दे कोई यह वाला paper यह बढ़िया question है कुछ खास है नहीं वैसे इसमें कह रहा है एक report 24 page की है 24 page की report है जिसमें हर एक page पे 80 line है और हर एक line में 50 अक्षर है अगर lineों की संख्या 60 कर दी जाए मतलब अभी तक 80 line थी अब गटा के कितनी कर दी जाए 60 20 line गटा दी जाए मतलब font बढ़ा कर दी जाए ऐसे समझ दे पिर कह रहा है और अक्षरों की संख्या 75 कर दी जाए तो पेजों की संख्या पर पृतिशत प्रबाव गयात करें पेज बढ़ेंगे गटेंगे कितने हों और पेजों की संख्या को पूर्ण संख्या लेना है मतलब आप यह नहीं कह सकते कि साड़े 20 page है साड़े 20 का मतलब हम क्या मानेंगे 21 page आप यह नहीं कह सकते कि 15.75 page है आप इसे मानेंगे 16 page ज्योंकि जगा तो 16 page की गिर्दी है समझ रहे है भी बात को कुछ खास बात नहीं है question में question बढ़ा असान देखो और report में एक चीज जो है वो same रहे कि चाहे आप line गटाओ चाहे बढ़ाओ चाहे आप अक्षर बढ़ाओ चाहे गटाओ जो report के total अक्षर है वो उतने ही रहेंगे report के total अक्षर जैसे मैं कहूँ कि मैं 3 page पे 3 ही अक्षर लिखता हूं चाहूं तो 1 page पे भी लिख सकता हूं लेकिन अक्षर तो 3 ही रहें तो आपको दोनों situation में अक्षर निकालने हैं देखो पहली situation में पूरी report में अक्षर कितने हैं तो देखो बढ़ी एक परतेक line में 50 अक्षर हैं और ऐसी 80 line हैं इसका मतलब इतने अक्षर एक page पे और ऐसे 24 page है मतलब सारे 24 page पे कुल मिला के इतने अक्षर है किसी को नहीं समझ में आया तो बता हर एक line में 50 अक्षर है और एक page पे 80 line है तो एक page पे अक्षर कितने होगे 50 गुना 80 और 24 page पे मिला कि कितने हो जाएंगे 50 गुना 80 गुना फिर देखो आगे कहरा है अगर line हो की संख्या 60 कर दी जाए और अक्षरों की संख्या 75 अब अक्षर हो गए 75 line हो गई 60 तो page कितने हो जाएंगे यह निकाल लेते हैं page हमें पता नहीं कितने हो जाएंगे लेकिन ये भी उस report के total अक्षर है ये भी उस report के total अक्षर है जो हर case में बराबर होंगे क्योंकि report में से आपने कुछ delete नहीं किया है आप font बड़ा चोटा कर रहे हैं तो ऐसे में आप इस x की value निकाल ले इसे काट लें जिससे कटता देखे जिससे आसानी से कट जाए जैसे 20 से ये 4 बार कटेगा 20 से ये 3 बार कट जाएगा 3 से ये 8 बार कटेगा 25 से ये 2 बार कटेगा 25 से ये 3 बार कटेगा और तो कुछ कटेगा नहीं 8 चोट 32 निक 64 बटे ये वाला 3 बराबर x ये 3 से काटोगे तो 21.33 आएगा लेकिन हमें 21.33 नहीं चीए पेज तो पूरे 22 गिर गए तो हम मानेंगे अब पेजों की संख्या कितनी हो गई 22 पहले पेज थे 24 अब घटके रह गए 22 तो बताओ पेजों की संख्या में कमी होई है कितनी कमी होई है बेज 2 की कितने पर होई है 24 बार्श इंटू 100 2 की कमी होई है 24 पर होई है इन 200 करके आप % निकाल लेंगे 2 से काट दो इसे 12 और आपको बता है एक बटे 12 की वैल्यू 8.33 होती है लेकिन ध्यान देना यहाँ पर इंक्रीज है कमी होई है तो 8.33 परसेंट डिक्रीज डिक्रीज का मतलब कमी है यह आपका अंसर होगी बताओ किसी को भी कोई दिक्कत होई है इसमें तो बोलो भी ज्यान से समझ लो देखो मैं साफ लिखने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन यह काम थोड़ा नया नया है तो इसलिए इतना साफ लिखा नहीं जा रहा है तो दीरे दीरे करके हो जाएगा दो चार दिन में हाथ सेट हो जाएगा इसमें किसी को कोई डाउट हो तो बताओ कोई डाउट नहीं है एक मिनिट में ज़रा चाहे जान लाँ हूं तो में लोग अगला कुस्टिन करो मैं आगे बढ़ा देता हूं और जब मीटिंग खतम होती है न उसके बाद में 5-6 मिनिट लगते है वो इसलिए क्योंकि पुरानी क्लास रिकॉर्ड होती है उसमें वो थोड़ा सा टाइम लेता है जो एप्लिकेशन है तो ये वाला क्वेस्टिन आप लोग करके देखो ये तो पीछे जला गया हूँ आप इसे करके देखो बड़ा प्यारा सवाल प्यारे से भी प्यारा और सिर्फ 20-30 सेकेंड का क्वेस्टिन इससे जादा अगर आपको लगरे गलत कर रहे हो झालो झाल झाल यााश बहुत अच्छा लगा क्या बहुत अच्छा लगा यह एप अच्छा लगा या फ़िए अच्छा लगा मैं तो हुई अच्छा मेरे बारे में तो फर बुझा कहना ही नहीं हूँ देखो भी बड़ा प्यारा सवाल है और आसान भी है अपनी टाटा टी एक वरत एक दुकान पर एक टीवी लेने गई जिसकी लागत 15,588 थी ठीक अभी तेंक यू अनल कह रहा है कि एक वरत एक दुकान पर टीवी लेने गई जिसकी कीमत थी 15,588 विक्रे कर की दर 11.11% थी उसने दुकानदार को इस तरह कीमत कम कर दी कि उसे कर समेथ टेक्स समेथ 15,588 रुपए देने बड़े ग्याद करे कीमत में कितने परसेंट कमी की गई यह को भी ध्यान रखना कई बार ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसमें एक्स्ट्रा डेटा दिया होते हैं ऐसा नहीं है कि उसके कोई नीड नहीं होती असल बात यह होती है कि उसके बिना भी क्वेश्चन सॉल्व हो सकता है जो 15,588 है इसका अगर आप इतना परसेंट निकालने जाओगा तो बड़ी मुसीबत में पढ़ जाओगा फिर उसे गटाओगा जरा ध्यान से समझना हम इस 15,588 को यूज ही नहीं करते हैं उसे टेक्स कितना पढ़ता उसे ध्यान से देखें मैंने आपको कल ही लिखवाई थी भी वैल्यू ठीकर वे 15,588 पे 11.11% टेक्स 11.11% को अगर फ्रेक्शन में लिखना पड़े तो क्या लिखेंगे यह एक बटे 9 है कल बोला था हमने कल इस पर बात हुई थी यह एक बटे 9 है मतलब 9 रुपे की चीज पर एक रुपे टेक्स लगते है मैंने कल भी बजयता यसे एक बटे 9 पढ़ना मन करो इसे पढ़जो को नौ में एक यओ 9 पे 8 अगर 9 रुपे का टीवी होता तो उस पर एक रुपे टेक्स देना पढ़ता मतलब उसे 10 रुपए का टीवी खरीदना पड़ता 9 वाली चीज पर एक टेक्स देना पड़ता तो 10 रुपए का टीवी पड़ता है इसकी कोई नेड नहीं है 15,588 लेकिन उसने कीमत इस तरह कम कराई कि उसने 9 रुपए दिये जितने देने ते उतने ही दिये तो उसने 10 रुपए वाली चीज को घटवा के फिर से 9 का करवा लिए तो वो पूछ रहा है कितने परसेंट कमी की गई कीमत में तो 10 वाली चीज उसने 9 में करीद ली तो कमी होई कितने पर होई 10 पर होई एक बटे 10 की कमी होई परसेंट में चेंज करोगे तो एक बटे दस की परसेंट वैल्यू क्या होती है दस परसेंट ये आपका आंसर होना चाहिए इट शुट बी दा आंसर समझ रहे हैं अभी कोई दिक्कत बताओ भी जै एक मिनिट मैं आपको आनम्यूट करता हूँ मैंने कर दिया है लेकिन आपके उदर से शाहिद मियूट है अब आज आ रही है बताएं सर एक बार और बता दीजी सेकंड श्टेप देखो भी आप चाहो तो इस पंद्रहाजार पांचसो अठासी को भी यूज कर सकते हो लेकिन इसकी कोई नीड नहीं है क्योंकि जितने की थी उतने की खरीदी है उसने तो उसने वो जो टेक्स वाले पैसे थे वो छुडवा लिए अपने दुकान दा से तो इसकी कोई जरूरत नहीं आप ऐसे ही देखो कि टेक्स कितना है अब नौ की चीज पर एक टेक्स दोगे तो चीज कितने की खरीद होगे नौ वाली चीज दस में तो उसने नौ रुपए की चीज जो ती उसके नौ ही रुपए दिये तो एक रुपए उसने की कम करवाली और कितने पे करवाली दस पे करवाली अगर परसेंट में निकालना चाहो तो एक बटे दस को सो से गुना करते हो तो परसेंट में चेंज हो जाती है तो दस परसेंट उसने कीमत में कमी करा लिए तो यह जो पंद्रा आपको बटकाने के लिए दियो ही वैल्यू है बताव भी समझे है हाँ सरसमझे है लिए अब आपको नहीं आता है तो पताओ फिर मैं इतर से लिए असल में जब नया नया होता है तो उसमें दिक्कत होती है कोई सेटिंग हमें असानी से मिलती नहीं कि तहीं अब ही यह भी प्यारा सवाल है मुश्किल नहीं है यह बात देखो द्यान से मीना के पास M रुपए है और गीता के पास G रुपए है मीना अपने धन का 18% खर्च करती है गीता भी उतनी धनराशी खर्च करती है द्यान देना उतने परसेंट नहीं उतनी धनराशी अगर मीना 10 रुपए खर्च करती है तो गीता भी 10 रुपए खर्च करत 18% नहीं उतनी ही धनराशी, फर्क समझो, गीता आपने धन का कितने प्रतिशत खर्च करती है यह आपको भूता है, देखो भी वैल्यू आपको दीतो है नहीं, रुपाई में कितनी है, ना दोनों में कोई रिलेशन दी है, तो आप बहुत हिंजट में पड़े नहीं, मीना ने मीना का खर्च है, M का 18% यह मीना का खर्च है, और गीता का खर्च भी इतना ही है, मतलों गीता ने भी M गुणा 18 प्रते 100 खर्च की है, वो कह रहा है, गीता आपने धन का कितना खर्च करती है, तो गीता के पास धन है कितना, 0, गीता के पास G रुपए है, G में से वो इतने तो पूझ रहा है ये कितना परसेंट है G का, तो देखो M गुणा 18 बटे 100, कितना खर्च है कीता का, और कीता के पास रुपए कितने है G, अगर आपको परसेंट निकालना है तो 100 से गुणा करता है, तो 100 से 100 कट जाएगा, आंसर आएगा 18 M बटे G परसेंट, ये G डबर लिग किया है, इससे सही कर लेना, ठीक है न, जितना पैसा मीना ने खर्च किया है और मीना ने कितना खर्च किया है ये पता है आपको, मीना ने कितना खर्च किया है भी, M का 18 परसेंट और इतना ही खर्च किया है, गीता ने, लेकन गीता के पास, ललेत अपनी वीडियो बंद करो मीना ने M का 18% घर्च किया है जो G का कितने परसेंट है इंटू 100 कर दिया है बोलो किसी को पूछना है गोश्त बताऊ समझो बात को ध्यान से मैंने आपको पहले भी बोला है कि जब भी आपको परसेंट निकालना है तो परसेंट पे उतना ध्यान मत दो अगर मैं आप से कहूँ कि मैंने एक रुपया खर्च किया और मेरे पास चार रुपय थे तो एक खर्च किया चार में से गिया परसेंट निकालने के लिए सो से बणा करूँगा तो आपको कि 25% खर्च किया ऐसे ही गीता ने कितना खर्च किया गीता ने M का 18% खर्च किया और गीता के पास रुपए कितने थे जी तो इतना खर्च किया इतने रुपए थे इन्टू 100 कर दो 100 से 100 कट गया 18 M upon G percent आंसर आगया यह option आपका आंसर बताओ कहीं पे कोई doubt है clear कर दो में यह भी प्यारा सवाल है हाला कि बहुत मुश्किल नहीं है डेटा थोड़ा जादा है आप लोग इस बात की आदत बना लो कि जो भी question आप आ रहे हैं उसमें data थोड़ा जादा है कभी-कभी ऐसा भी होता है कि question में data तो जादा नहीं होता लेकिन वो language बड़ी लंबी जोड़ी लिखता है बेफालतों की चीज़ें भी लिखता है जैसे आप ये भी बोल सकते थे कि चीनी में 20% की कमी हो गई चीनी की कीमत में लेकिन वो ऐसे नहीं लिखता वो कहता है कि सरकार की tax में की गई नीतियों में बदलाव के कारण चीनी की कीमत में इतनी कमी हो गई देखो कमी कैसे भी होई इससे मैत पर फरक नहीं बढ़ता लेकिन वो language बड़ी बड़ी बनाता है जिससे आप उसे देखके डर जाओ डर ना नहीं है क्वेस्टन पढ़के देखो हो सकता है उसमें कुछ हो ही न जैसे हमने पिछला क्वेस्टन किया था कि टीवी लेने गई थी एक वारत अब उसमें वो 15,000 जो वैल्यू दे रख्कियों उसको कुछ काम नहीं इस क्वेस्टन को देखो देखो समझ लेना ये क्वेस्टन थोड़ा सा समझने में गड़बड़ करता है एक कॉलेज में 70% छातर लड़के हैं और 6 लड़कियां तो जब डेटा हमें देही रखा है तो हम थोड़ा थोड़ा लिखते भी चलते हैं साथ अगर 70% लड़के हैं तो 30% लड़कियां होंगी हम मान लेते हैं टोटल स्टूडेंट कितने दिस हो फिर कह रहा है लड़कों का 20% और लड़कियों का 33.33% फीस माफी पाते हैं मतलब लड़कों की संख्या का 20% की फीस माफ हो जाती तो 70 का 20% अगर आप निकालो तो साथ दूनी 14 लोग फीस माफी पाते हैं लड़कों में और 33.33% का मतलब क्या होता है एक बटे 3 लड़कियों का एक तहाई फीस माफी पाते हैं तो 30 का एक बटे 3 कितना हो जाएगा 10 लड़कियां 10 लड़कियों को छूट मिलती है कुल मिला के 14, 10, 24 लोगों को छूट मिल जाती है फीस में फिर कह रहा है अगर फीस माफी पाने वाले छातर 60 हों देखो इसकी वैल्यू दे रखी है यहाँ पर आपका जो क्वेस्चन है यह वैल्यू तो है अपने मानी थी सारी हमने माना था 100 स्टूडेंट है जिसमें से 24 लोग फीस माफी पाते हैं जो हमने डेटा से निकाते हैं और इस 24 की वैल्यू आपको दे रखी है कितनी है 60 है कह रहा है अगर फीस माफी पाने वाले लोग कितने है 60 है तो फीस माफी बाने वाले टोटल लोग हमारे अज़ाब से 24 हैं और 24 की वैलियू कितनी दिये साथ फिर कह रहा है कि उन छात्रों की संख्या ग्यात करो जिनने 50% छूट मिलती है फीस में देखो ये 24 तो वो लोग थे 24% जिनने फीस माफ हो गई पूरी तरह फीस माफ हो गई और कुछ ऐसे भी है जिनने 50% फीस छूट मिली यदि यह दिया गया हो कि जिन छात्रों को फीस माफी नहीं मिलती है उसका 40% छात्र फीस छूट पाते हैं अब देखो भी 100 स्टूडेंट टोटल दें 100 में से 24 लोग जो थे उन्हें फीस में माफी मिल गई तो बाकी बचे हुए 76 को कुछ नहीं मिला इस 76 का 40% लोग इसे थे जिनने 50% डिसकाउंट मिलता है फीस में तीन तरह के स्टूडेंट है एक को माफी मिलती है एक को छूट मिलती है और एक को सारी फीस देनी बढ़ती है तो माफी वालेत हो गई यह 24 सौँए से तो इस पूरे की value हम निकाल देते हैं 74 गोणा 40 बटे 60 बटे 100 जो कटता देखे उसे काटे जैसे ये से काटे तो ये 12 दूनी 24 और 12 पंजे 60 कट जाएगा 5 से ये से काटे तो ये 20 बार कट जाएगा 20 दूनी 40 से ये 40 कट जाएगा मतलब ऐसे स्टूडेंट जिने कुछ नहीं मिलता वो 76 है ऐसे स्टूडेंट जिने 50 परसेंट डिसकाउंट मिलता है वो कितने हैं वो 76 स्टूडेंट है बही आवाज आने में दिक्कत है क्या आप लोगों को क्योंकि पुश्पेंद्र कह रहे हैं कि उन्हें आवाज नहीं आ रही है सब को आ रही है ठीक है भी पुश्पेंद्र आपके नेटवर्क में दिक्कत है अगर आपको आवाज नहीं आ रही है और अगर बिल्कल नहीं आ रही है तो आपने कहीं से मुझे मुझे म्यूट कर दिया है आप देखो वहां पे कोई ओप्शन होगा मुझे म्यूट किया होगा तो आपको आवाज नहीं आ रही होगी साइड में एक कॉर्नर पे माइक सा लगा आ रहा होगा उस पर देखो वहां से कहीं कुछ तो नहीं आपने कर दिया है आपके एप से दिक्कत है कि बाकी लोगों को आ रही है इस वाले question में किसी को कोई दिक्कत है तो बताओ देखो question बहुत straight है बस data दोड़ा सा जाद है समझना आपको पढ़ेगा कि question में तीन तरह के student है एक जिने fees माफी मिलती है एक जिने 50% छूट मिलती है और एक जिने पूरी fees देनी पड़ती है हाँ recording मिलेगी बई recording हो रही है recording मिलेगी YouTube पे मिलेगी यहाँ पे आपके पास एक सुविदा रहती है आप साथ की साथ पूछ सकते हो जो भी बात आप नहीं समझ रहे हो लेकिन YouTube पे आप पूछ नहीं पाओ और तो जने लोगों का network नहीं काम कर रहे है तो कोई बात नहीं भी आप वहां पे देख लेना लेकिन जो लोग समझ सकते हैं वो यहीं पर समझे इसमें किसी को डाउट नहीं है किसी को भी नहीं आगे बढ़ जाते हैं कह रहा है एक राजा अपने अंत्य मिशनों में अपनी तीन राणियों के बीच संपत्ती का बटवारा करता है एक राजा के पास कुछ संपत्ती है जसका वो बटवारा करता है वह कुल संपत्ती का चालीस परसेंट पहली राणि को दे दता है समझ रहे हैं, तीन राणिया हैं भी इसकी, आजकल एक बीवी समवालने मुश्किल हो जाती है, यह तीन समवालता था, तो बाकई यह राजा होने के लायक है यह आदमी, समझ रहे हैं, मुझे एक से डग लग रहा है, यह रहा है, एक राजा आपने अंतम शनों में, राजा वो ही होता है, यह शूरवीर आदमी हो, यह काफी शूरवीर आदमी हो, कि इसने तीन राणियां पाल रखी, इससे अलावा और शूरवीर्था का परिचे नहीं दिया जा सकता, समझ रहे हैं? एक राजा के बार तीन रानियां उसमें संपत्ती का बिटवारा कर रहा है कुल संपत्ती का 40% पहली रानी को दे देता है फिर 6 का 40% दूसरी रानी को दे देता है और 6 का 40% तीसरी रानी को दे देता है कह रहा है तीनों की कुल संपत्ती मतलब जो तीनों को मिली है वो 10,976 kg सोना है जो इसकी संपत्ती थी वो असल में सोना है और तीनों राणियों को 10,976 kg सोना मिला है तो राजा के पास कुल कितने kg सोना था ये पूछ रहा है कोई मुश्किल सवाल नहीं है देखो कभी ऐसा question आजाए तो आप 100 मान के भी कर सकते हैं अगर हम मानें इसके पास 100 kg सोना था शुरू में तो इसने 40 kg तो दे दिया पहली वाली राणियों फिर बचा कितना 60 इस बचे हुए में से 40% तो 60 का 40% कितना होगा 24 kg इसने दे दिया दूसरी राणियों फिर इसके पास बचा कितना 36 kg और इसका भी 40% इसने दे दिया तीसरी राणियों तो 40% का मतलब कल मैंने लिगाया था 2 बटे 5 36 का 2 बटे 5 कितना होगा भी 36 दोनी 72 बटे 5 मतलब 14.4 kg किसी को दिक्कत होती हो ऐसे कैलकुलेशन करने में तो वो अलग से लिख के करें ज्योंकि अगर आप शुरू में है तो आपको दिक्कत होगी जैसे 36 का 2 बटे 5 निकालोगे ये 40% निकालोगे तो ऐसे लिख के निकालो अब देखो ये जो 10,976 kg सोना दिया है ये तीनो रानियों का सोना है तो तीनो रानियों को हमारे इसाब से कितना सोना मिला है वही तीनो रानियों को सोना मिला है 40 प्लस 24 प्लस 14.4 तो 44, 24, 64, 74, 78.4 तीनो रानियों को 78.8% सोना मिला है टोटल और इनका सोना कितना है दस अजार नौसो छेतर ठीक है न? दस अजार नौसो छेतर और आपको पूरे 100 की वैलिउ निकाल दी है कि राजा के पास कितना सोना तो कोई बहुत मुश्किल बात नहीं है इस पॉइंट से हटा दो इधर एक 0 लगा दो 78.4 रहा से ही अभी थेंक यू सुबोध यह 74.4 है गलती से लिख दिया है अब इस से इसे काट लो आप जाए चार चार करके काट लो यह 14 आएगा 14 ही आ रहा है न? 4.16 यूनिट प्लेस से लग रहा है 14 को 1000 से गुणा कर देंगे तो 14 अजार 14,000 किलो सोना राजा के पास था बताओ किसी को कोई डाउट है इसमें तो बोलो वरना फिर अगले क्वेस्चन पर जले कोई दिक्कत नहीं है भी आगे बढ़ चलते हैं देखो किसी को भी कोई दिक्कत है बे जेजक बोलो जो लोग पुराने हैं वो लोग जानते हैं लेकिन जो लोग नए हैं आप इस बात को समझें कि अगर आप बिना समझें और चले जा रहें कि चलो ठीक है बात में समझ लेंगे या देख लेंगे आप अपने साथ दोखा कर रहें किसी का आप कुछ नहीं ले जा रहें पूछो जब मैं यहां पर तियार हूं बताने को दो बार बताओ चार बार बताओ अपने लोगों के पास अब तो वैसे भी चार चे महीने कुछ होना नहीं है तो चार चे महीने आसी तेयारी कर लो कि आपके काम आ जाए जल्दी इंग्लिश का भी शुरू करेंगे पहले शुरू में चोटे-चोटे सेशन लेंगे फिर बड़े सेशन लेंगे ठीक है देखो भी ध्यान से दो संख्याएं हैं जब पहली को 40% बढ़ाया जाता है तो प्राप्त संख्या दूसरी संख्या से 112 कम है अगर पहली में 320 जोडा जाता है तो प्राप्त संख्या दूसरी संख्या से 160 कम है तो दोनों संख्याओं का अंतर गयात्तरों बड़ी असवाल है असान है कुछ खास है नहीं गहरा है जब पहली को 40% बढ़ाया जाता है ध्यान देना हम दोनों समख्या है मान लेते हैं A और B पहली को 40% बढ़ाने का मतलब है कि 100 थी तो 140 हो गई मतलब अगर इसे रेशो में लिको 20 से काटके तो 5 थी तो 7 हो गई तो हम कहें कि यह नंबर अगर 5X था तो 7X होगे एक्स क्यों लिया है जब भी मैंने आपको बदाया है जोडने घटाने की बात करे तो आपको X लेना पड़ेगा बोना बात की बात करेगा तो आप रेशो पर कर सकते पर करें लेकिन इसने जोड़ा है घटाया है तो आप इसे suma 1 5X से number 7x हो जाता है लेकिशो साथ आख्स होता है यह अभी भी दूसरी संख्या से 112 कम है लेकिन अभी भी यह दूसरी संख्या से 112 कम है मतलब अगर इसमें 112 जोड़ दें तो यह दूसरी संख्या बन जाए इसके 40% से भी 112 जादा है 7x जो है वो original नंबर से 112 कम है मतलब 7x में 112 जोड़ दें तो अब यह दूसरी संख्या बने फिर कह रहा है जब पहली संख्या में 320 जोड़ा जाता है पहले नंबर में अगर 320 जोड़ दें तो प्राप्त संख्या दूसरी संख्या से 160 कम है तो इसके बाद जो नंबर आएगा वो दूसरी संख्या से दूसरी संख्या यह इस से 160 कम आएगा दूसरी संख्या से 160 कम है दूसरी संख्या यह इस से 160 कम है तो इसकी value आपको बतानी है कि कितना आपका होगा, ठीक है न? ठीक है, solve कर लो भी इसे, ये 5x को उधर ले जाओ, उन values को इदर ले जाओ, ये 160 इदर जाएगा तो जोड़ जाएगा, ये 160 में से 112 घटा लो, 48 बचेगा, 48 को 320 में जोड़ेंगे तो 368, और ये 5x उधर जाएगा तो 2x बचेगा, कह रहा है दोनों संख्याओं का अंतर ग्या तो दूसरी संख्याथी 7x प्लस 112, अगर इनका अंतर निकालोगे तो अंतर आएगा 2x प्लस 112, इसमें से बड़ी संख्या में से छोटी घटाएगे तो ये ही तो अंतर आएगा, इसकी value पूछी है, और हमें 2x की value पता है, अगर 2x की value पता है तो 2x प्लस 112 की value निकाल दो, इसमें 112 जोड़ देते हैं, 368 प्लस 112, तो ये कितना वज़ा है का 12 जोड़ेंगे 80, 480, तो ये अभी दीपक आपका अंसर सही है, 480 बढ़िया, आप लोग भी active होके पड़ो, ठीक है न, involve होके पड़ो, copy pen लेके बैठा करो, इतना टाइम में आपको देता हूँ कि आप खुद से भी आगे की calculation कर सको, तो पोशिश किया करो कि बैठ के calculation करो, जैसे class में आप लोग करते हो न, पहले से आगे वाला answer आपका ready होता है, वैसे किया गर, तो मज़ा आएगा आपको भी, आपको टाइम तो दे रहे हैं, मैं भी दे रहा हूँ, आप भी दे रहे हैं, इसमें अगर आप सीखें, तब ही मज़ा है, इसमें किसी को कोई doubt है, तो पूछो भी, यह question प्यारा था, बढ़िया सवाल है, किसी को नहीं समझ में आया, तो raise hand करो भी, hand raise करो भी, यह चैट में बताओ, सब को आ गया, अच्छे, फिलाड़ी हो रहे हैं आप, ठीक है भाई, चलो फिर अगले पर जाओते हैं, देखो द्यान से, कह रहा है, तीन संख्या हैं, फेली संख्या, तीसरी संख्या से, नौ सही, एक पटिक, ग्यारा परसेंट कम है, और दूसरी संख्या, तीसरी संख्या का अनुपात, तेरा अनुपात बाईस, तो पहली संख्या, तीसरी संख्या, तो पहली संख्या और तीसरी संख्या, तो और तीसरी संख्या का और सत, बेस्टे करो 9 से 1111 पिर से 21 संक्या सब्सक्राइब टीसरी संक्या से वाइस तो पाइस subtी क्या, इससे 2 कम इसका मतलब पहली संक्या कितनी है। संक्या और तीसरी संक्या और अगर सम्या संक्या और साथром के जोड़ के बटे नंबर कितनी संक्या हैं को सब्सक्राइब औरण सुप्त कnd यसी संक्या से कितने परसेंट जाएगा कि आप प। Sum of articles upon number of articles दो संक्या हैं दोनों को जोड़के दो से बाग दे जथे हैं 21 वो गह रहा है पहली और तीसरी का और सथ दूसरी संक्या से कितने परसेंट जादा है तो 13 से ये 21 कितना जादा है भई आठ जादा है कितने से 13 से इं 200 परसेंट निकालने के लिए आठ सो बटे तेरा इसमें भी आंसर थोड़े से गलत है तेरा से इसे काट दो तेरा चंग अठतर तो यह न जितना भी आजाएगा आठ सो बटे तेरा परसेंट अंसर आएगा पॉइंट में आप लोग कनवर्ट कर दें तेरा चंग 78 हो गया उसके बाद कितना बचा दो 20 हो गया तेरा एकम 13 हो गया तेरा पंजे 65 हो गया 61.5 परसेंट आएगा इन आंसर को सही कर दो 61.5 परसेंट आंसर हो गया किसी को कुछ पूछना है तो बताओ टू पार्टिसिपेंट्स रेस्ट हैंज वे देखो टाइम इसका खतम हो गया है आप दोनों लोग जने भी कुछ पूछना है जैसे नेक्स सेशन सो शुरू होता है वैसे ही करना पांच मिनिट लगेंगे अगले सेशन में आने में यह क्योंकि यह वीडियो डाउनलोड होती है तो थोड़ा टाइम लगता है यह करना पांच मिनिट में आपको लिंक बहेता हूं तभी आप शिरू करों थेंक्यू बैच